हम अक्सर परेशान रहते हैं कि इसने हमें ऐसा बोल दिया, उसने हमें वैसा बोल दिया, तो हमारा कैसे होगा, आगे क्या होगा। हम मोटिवेशन के लिए तरसते हैं, लोगों का साथ चाहते हैं कि कोई हमें मोटिवेट करे, और दुनिया हमेशा हमें demotivate करती है। मैं कुछ ऐसे लोगों को भी जानती हूँ जिन्होंने मतलब मुझे इतना गंदा तक बोला है कि it was like तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम जैसे लोगों को बाल घसीट के बाहर निकाला जाएगा इंटरव्यू कैबिन से। मैं अपने साथ एक हादसा शेयर करती हूँ, आपको समझ आएगा शायद। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैंने बिना ट्यूशन्स के तैयारी की थी, है ना। तो वहाँ तक जब हम मेंस क्वालिफाई कर लेते हैं, हम एक सेकेंड का भी रिस्क नहीं लेना चाहते कि हम वहाँ से वापस लौटें इंटरव्यू से। तो इंटरव्यू के लिए मेरा एक, मैंने सोचा कि एक जगह तैयारी कहीं ना कहीं तो हम एक इंटरव्यू के लिए बस प्रिपरेशन कर लेते हैं। और इंटरव्यू के लिए जस्ट फाइव डेज़ बचे हुए थे मेरे पास, डेट्स आ चुकी थी, सोचने में ही मैंने इतना टाइम वेस्ट कर दिया कि मेरे पास सिर्फ पाँच दिन बचे हुए थे। उन पाँच दिनों में मुझे मेरे एक रिलेटिव ने सजेस्ट किया कि एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है, जबलपुर में ही है, उस कोचिंग में आप जाइए और इन सर से मिलिए, वो बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवाते हैं। तो मुझे लगा भाई फाइव डेज़ में हो सकता है मुझे कुछ ऐसा सीखने को मिल जाए कि मैं शायद क्वालिफाई कर जाऊँ। मैं गई भी उनके पास। You won't believe कि वो एक टीचर हो करके, बहुत बड़े इंस्टीट्यूट के टीचर हो करके वो इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन करवाते थे। मैं उनसे जैसे ही मिली, उन्होंने एक दो ऐसे नॉर्मल क्वेश्चंस पूछे, मैं सामने मिलने गई थी कि सर कैसे क्या होना है, और उन्होंने मेरे पूरे जो मेरे कागज़ से जो भी पेपर्स होते हैं हमारे डिग्री मार्कशीट्स वगैरह, मेरे मुंह पे लिटरली मुंह पर उछाले थे और कहते तुम जैसे लोगों का क्या ही सिलेक्शन होगा, अपने आप को तुमने कभी देखा है आईने में, तुम जैसे लोगों को वहाँ से बाल घसीट के बाहर कर दिया जाता है। उनके ये शब्द थे। आप ये सोचो कि किसी का फाइव डेज बाद इंटरव्यू है और उससे कोई ये कह रहा है, कैसे आदमी टॉलरेट करे, कितना डिमोटिवेशन है ये। तो सोचो ये एन इंटरव्यू के फोर डेज पहले हो रहा है मेरे, और फीस भी उन्होंने इतनी हायर बताई कि मुझे पर पर आवर का उन्होंने लगभग एक हज़ार रुपये और फोर डेज़ मेरे पास बचे हुए थे। फिर thanks thank God कि उन्होंने कुछ ऐसे पाथ मेरे पास क्लियर थे कि uh, मेरे भैया ने ही मुझे सजेस्ट किया कि तुम जैसी हो बस वैसे ही चले जाओ इंटरव्यू में, क्योंकि अगर आपने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है तो नॉलेज तो डेफिनेटली है ना, और नॉलेज से ही आपको कॉन्फिडेंस आता है। एंड that's it. मैं गई एंड होपफुल मेरा हुआ भी। तो मैं इससे ये इंसिडेंट ये मैं ये बताना चाहती हूँ अपने लाइफ के इंसिडेंट से कि कभी भी demotivate ना हो। लोग ये ब्रेकर की तरह होते हैं, हमेशा आपकी लाइफ में आएंगे जाएंगे। आपके चार दिन पहले छोड़ो, इंटरव्यू वाले दिन आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे जो अच्छा दे रही हो, बहुत लोग दे रहे हैं, होगा नहीं होगा देखो, ये तो पहला ही इंटरव्यू है, क्यों नहीं होगा पहले इंटरव्यू में, डेफिनेटली होता है। अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड बने, हमेशा मोटिवेटेड मोटिवेटेड रहें और किसी का वेट ना करें मोटिवेशन के लिए, आप सेल्फ मोटिवेटेड हैं।